इस चुनाव आयोग पर कोई कैसे भरोसा करे? खुद ही बताता है कि साढ़े बारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस है, फिर इसे तीन बजे कर देता है। एक बजे प्रधानमंत्री की सभा है। क्या इस वजह से ऐसा किया गया कि रैली की कवरेज या उसमें की जाने वाली घोषणा प्रभावित ना हो? बेहतर है आयोग अपना मुख्यालय Bjp के दफ्तर में ही ले जाए, नया भी है और न्यू इंडिया के हिसाब से भी। मुख्य चुनाव आयुक्त तो वहां किसी पार्टी सचिव के साथ बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग तय कर लेंगे। देश का समय भी बर्बाद नहीं होगा। आयोग खुद को भाजपा का चुनाव प्रभारी भी घोषित कर दे, क्या फर्क पड़ता है। प्रेस कॉन्फ्रेंस का समय बढ़ाने का बहाना भी दे ही दीजिए। कुछ बोलना ही है तो बोलने में क्या जाता है। आयोग से किसी ने पूछा नहीं कि उसके पहले ही सूत्रों के हवाले से मैनेज करने वाली खबर भेजी गई कि पत्रकारों ने कहा था कि इतने कम समय में नहीं आ सकते। आयोग ने सुबह दस बजे बताया था कि साढ़े बारह बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी। ढाई घंटे में कौन नहीं पहुंच रहा था, आयोग को बताना चाहिए। हंसी आती है ऐसे जवाब पर। यह संस्था लगातार अपनी विश्वसनीयता से खिलवाड़ कर रही है। गुजरात विधानसभा की तारीख तय करने के मामले में यही हुआ। यूपी के कैराना में उपचुनाव हो रहे थे, आचार संहिता लागू थी। आयोग ने प्रधानमंत्री को रोड शो करने की अनुमति दी गई। न जाने कितने सरकारी कैमरे लगाकर उस रोड शो का कवरेज किया गया। ईवीएम मशीन को लेकर पहले ही संदेह व्याप्त है। आज एक रैली के लिए आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस का समय बढ़ाकर खुद इशारा कर दिया है कि अब हम भरोसे के काबिल नहीं रहे, भरोसा मत करो। मुख्य चुनाव आयुक्त जैसे पद पर बैठकर लोग अगर संस्थाओं की साख इस तरह से गिराएंगे तो इस देश में क्या बचेगा। इसलिए बेहतर है कि चुनाव आयुक्त बेंच कुर्सी लेकर Bjp के नए दफ्तर में चले जाएं। जगह ना मिले तो वहीं बाहर एक पार्क है, वहां कुर्सी लगा लें और काम करें। मालिक को भी पता रहेगा कि सेवक कितना मन से काम कर रहा है। यह कैसे लोग हैं जिनकी रीढ़ में दम नहीं रहा, यहाँ तक ये पहुँच कैसे जाते हैं। फिर आयोग प्रेस कॉन्फ्रेंस की नौटंकी ही क्यों कर रहा है? रिलीज प्रधानमंत्री के यहाँ भिजवा दे, वही रैली में पढ़ देंगे। देखो जनता देखो, सब लुट रहा है आंखों के सामने, सब ढह रहा है तुम्हारी नाक के सामने। जागो जनता जागो। दोस्तों, ये आर्टिकल थे Ravish Kumar, senior journalist NDTV के, और आप सुन रहे थे News Bharti पे।